Friends, welcome to my channel. आज मैं आपको कुछ संकेत के बारे में बताने वाली हूँ, जिन्हें मिलने पर हमारा अच्छा समय शुरू हो सकता है। धनवान कौन नहीं होना चाहता है? धन की देवी लक्ष्मी की कृपा से ही धन की प्राप्ति होती है। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार ऐसे शुभ संकेत मिलते हैं, जिससे यह पता चलता है कि आपके घर में महालक्ष्मी जी का आगमन होगा और आपको अपार धन लाभ मिलेगा। इसे आप अच्छा समय आने का संकेत भी मान सकते हैं। पैसा सभी को प्यारा होता है। हर कोई चाहता है कि उसके जीवन में ढेर सारा धन हो, लेकिन कई बार ये भाग्य पर भी निर्भर करता है। आज हम आपको उन संकेतों से रूबरू कराने जा रहे हैं जो धन आगमन का हिंट देते हैं। ऐसा माना जाता है कि हर बुरी और अच्छी घटना होने से पहले भगवान या प्रकृति हमें संकेत देती है। तो चलिए देखते हैं कि पैसा आने से पहले हमें कौन-कौन से अच्छे संकेत मिलते हैं। शास्त्रों के अनुसार कहा जाता है कि व्यक्ति को जीवन में अच्छे और बुरे समय के संकेत मिलते रहते हैं, लेकिन इन संकेतों के बारे में जानकारी ना होने के कारण हम उन्हें समझने में असमर्थ होते हैं। यूँ तो हर व्यक्ति धनवान बनने की चाह रखता है, लेकिन कुछ ऐसे भी व्यक्ति होते हैं जिनके सपने पूरे होते हैं। ज्योतिष के अनुसार कुछ संकेत व्यक्ति के धनवान होने का भी संकेत देते हैं। इन्हें बहुत ही शुभ माना गया है। आइए जानते हैं कौन से संकेत हैं जो व्यक्ति को धनवान बनने से पहले मिलते हैं। ज्योतिष की माने तो यदि किसी व्यक्ति का दाहिना अंग फड़कना शुभ होता है, जैसे दाहिना गाल और बाजू का फड़कना अच्छी बात होती है। इसे आप शुभ संकेत के रूप में देख सकते हैं। इसका अर्थ है कि आपके जीवन में धन, सुख और प्यार आने वाला है। धन की देवी माँ लक्ष्मी आपके घर पधारने वाली हैं। आपको पैसा कमाने के लिए नए साधन मिलने वाले हैं। आपकी किस्मत चमक सकती है। अगर आप किसी काम से बाहर जा रहे हैं और रास्ते में कोई कुत्ता अपने मुंह में खाने वाली कोई चीज़ या रोटी लाता हुआ दिखाई देता है, तो यह इस बात की ओर संकेत करता है कि आपको कहीं से धन लाभ की प्राप्ति हो सकती है। यदि आपके घर के मेन गेट के सामने आग का पौधा अपने आप उग जाए तो यह भी शुभ संकेत माना गया है। इसका मतलब है कि आपके घर पैसा और सुख आने वाला है। आप जल्द ही धनवान बन सकते हैं। आपको अचानक कहीं से बड़ा धन लाभ हो सकता है। आय के स्रोत बढ़ सकते हैं। पैसा निवेश करने पर लाभ हो सकता है। भाग्य आपका बैंक बैलेंस बढ़ा सकता है। घर में अचानक से काली चींटियों का झुंड निकलना भी शुभ माना गया है। इसका मतलब है कि आपके घर में माँ लक्ष्मी का वास होने वाला है। आपके ऊपर माता रानी का आशीर्वाद रहेगा। आप जिस भी काम में हाथ डालेंगे उसमें आपको सफलता जरूर प्राप्त होगी। पैसों को लेकर आपकी सभी चिंताएं खत्म होंगी। अटका हुआ धन भी आपको मिल सकता है।
यदि घर में बिल्ली बच्चों को जन्म दे तो यह बहुत ही शुभ माना गया है। ऐसे में इन बच्चों को भगाना नहीं चाहिए, इन्हें रोटी, पानी, दूध देना चाहिए। इससे घर में सुख शांति और समृद्धि आती है। ये आपके लिए अच्छा संकेत लेकर आता है। इसी तरह यदि कोई पक्षी आपके घर की छत में कोई कीमती चीज़ गिरा दे तो यह भी शुभ माना जाता है। इसका अर्थ है कि आपको अचानक बड़े धन की प्राप्ति हो सकती है। दाहिनी हथेली में ज़्यादा देर तक खुजली होना भी बहुत शुभ माना गया है। इसका मतलब है कि आपके हाथ में जल्दी धन आने वाला है। इसी तरह दाईं आंख का फड़कना भी धन आगमन की ओर संकेत करता है। इसका अर्थ है कि आपकी जॉब बिजनेस में लाभ होने वाला है। कहीं से बड़ा धन लाभ भी आपको हो सकता है। घर में यदि छिपकली अचानक तीन एक साथ आ जाए तो यह बहुत ही शुभ माना गया है। यह माँ लक्ष्मी जी के आगमन का संकेत है। यह भी कहते हैं कि यदि छिपकलियां एक दूसरे का पीछा करती हुई दिखाई दें तो यह घर में उन्नति का संकेत होता है। दीपावली के दिन तुलसी के पौधे में छिपकली का दिखाई देना तो अत्यंत ही शुभ माना गया है। यह अपार धन मिलने का संकेत माना जाता है। यदि आपको सुबह सुबह घर से बाहर निकलते ही कोई झाड़ू लगाता हुआ दिखाई दे और ऐसा लगातार कई दिनों तक चलता रहे तो समझ लें कि आप बहुत जल्दी धनवान बन सकते हैं। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए ताकि मैं रोज़ नई नई वीडियो आपके लिए ला सकूं।